Hello friends, welcome back. मैं हूं आपका करियर कोच ललित भदौरिया। फ्रेंड्स, इस ब्लॉग में मैं आपके साथ Croatia Europe की कुछ ओपनिंग्स डिस्कस करने जा रहा हूं। फ्रेंड्स, पूरे ब्लॉग को जो है मैंने तीन पार्ट्स में डिवाइड किया है। पहला पार्ट रहेगा वाई क्रोशिया, सेकंड पार्ट रहेगा कि वाई दिस पर्टिकुलर डेजिग्नेशन, और थर्ड पार्ट रहेगा वाई Contramentors। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इमीडिएटली सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। फ्रेंड्स, सबसे पहले क्वेश्चन उठता है वाई क्रोशिया। जब इतने सारे कंट्रीज़ हैं यूरोप के अंदर तो फिर क्रोशिया ही जाना क्यों प्रेफरेबल है? आज जब मैं बात आपसे कर रहा हूँ अप्रैल 2023 में। देखिए फ्रेंड्स, आपको ये समझना है कि क्रोशिया जो है जनवरी 2023 में शेंगन का हिस्सा बन चुका है। अब शेंगन क्या है आपको अच्छी तरह से पता होगा, नहीं पता तो गूगल कर सकते हैं। शेंगन जो स्टेट्स हैं वो कंट्रीज़ हैं जहाँ पर बॉर्डर्स ओपन हैं, आप माइग्रेट कर सकते हैं जॉब्स के लिए, घूमने के लिए, तो आपको काफ़ी फ्लेक्सिबिलिटी मिल जाती है। तो जनवरी 2023 में क्रोशिया जो है शेंगन देशों का जो समूह है उसका मेंबर बन चुका है। पहले से ही जो है क्रोशिया यूरोपियन यूनियन का मेंबर था। तो ये सभी फैक्टर्स जो हैं क्रोशिया को एक बहुत ही लुक्रेटिव ऑप्शन बना देते हैं। इसके साथ ही साथ फ्रेंड्स एक और पॉइंट है यहाँ पर जो मैं अंडरलाइन करना चाहूँगा। देखिए, क्रोशिया ने ऑफिशियली यूरो को एक्सेप्ट किया है। इसका बेनिफिट आपको दिखेगा आज से एट मंथ्स बाद, मतलब आपको लगभग 2024 की स्टार्टिंग से ही इसका बेनिफिट दिखने लग जाएगा, जब वहाँ पर वेजेस, सैलरीज अप हो जाएंगे, राइट। तो फ्रेंड्स, काफ़ी अच्छा परसेंटेज जो है आपकी अर्निंग का, आपकी वेजेस का, सैलरीज का बढ़ेगा उन सभी लोगों का जो अभी जाके वहाँ ज्वाइन कर रहे हैं, क्योंकि 2024 के बिगनिंग में जैसे ही यूरो कंप्लीटली इंप्लीमेंट हो जाएगा तो नेचुरली उसका एक पॉजिटिव इम्पैक्ट दिखेगा आपको। सो फ्रेंड्स, ये तो था फर्स्ट पार्ट वाई क्रोशिया। अब इसमें कुछ और पॉइंट्स हैं फ्रेंड्स कि देखिए, क्रोशिया का जब आप इंडिया से प्रोसेस करते हैं, देखिए आपने एक जनरल कंसल्टेंसी को you know consult किया, अप्रोच किया, उन्होंने आपका इंटरव्यू किया, फाइल तैयार किया और वर्क परमिट मंगा दिया। अब वर्क परमिट आने के बाद में स्टार्ट होता है सेकंड फेज आपके प्रोसेस का, जहां पर वीएफएस पिक्चर में आता है। अब आपने देखा है कई देशों का बीच में जो है वीएफएस का प्रॉब्लम हो जाता था या हो जाता है। फ़िलहाल बात करी जाए तो क्रोशिया का जो अपॉइंटमेंट है वीएफएस का वो आसानी से मिल रहा है। अगर आपको दिल्ली नहीं मिलता है तो किसी और पार्ट में मिल जाता है। अगर आप मुझे टेलीग्राम पर फॉलो कर रहे हैं और काफ़ी टाइम से फॉलो कर रहे हैं तो आपने देखा होगा कि हम लोग लाइव डाल देते हैं अपने वीएफएस की बुकिंग्स को। तो हमारे जो करंट वर्क परमिट्स आ रहे हैं उनकी बुकिंग हम मुंबई करा रहे हैं, चेन्नई करा रहे हैं, जहाँ पर भी हमें टाइमली मिल रहा है और कैंडिडेट को ट्रैवल करने में आसानी हो रही है, हम उस एरिया की बुकिंग करके उनको दे दे रहे हैं, राइट। तो एक तो ये पार्ट आपको समझना है। सेकंड पार्ट रिफ्यूज़ल रेट। अभी आपने देखा है फ्रेंड्स कि पोलैंड का आमतौर पे देखिए रिफ्यूज़ल रेट काफ़ी हाई रहता है, राइट। और ऑन द कॉन्ट्रेरी अगर आप देखेंगे तो क्रोशिया का success rate is very high, more than 95% on an average. और Contramentors की बात करें तो 100% के आसपास हमारा सक्सेस रेट है अभी तक। जितनों के वर्क परमिट्स आए हैं उनके वीज़ाज हमने स्टैम्प कराए हैं, राइट। सो फ्रेंड्स, अब आप समझ चुके हैं कि क्रोशिया को चूज़ करना क्यों एक वाइज डिसीजन है, क्यों एक सही डिसीजन है आज की तारीख में। अब बात करेंगे सेकंड पॉइंट की तरफ कि इस पर्टिकुलर डेजिग्नेशन पर क्यों, राइट। देखिए, आप में से कई सारे लोग ऐसे होंगे जो फ्रेशर होंगे, आप में से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो थोड़े से एडुकेटेड होंगे लेकिन उनके पास एक्सपीरियंस नहीं होगा। कुछ लोग ऐसे होंगे जिनका जो एजुकेशनल बैकग्राउंड है वो पर्टिकुलर एक सेक्टर में होगा। तो उन सबके मन में क्वेश्चन आएगा कि भाई आ, मैं तो ह्यूमैनिटीज़ से हूँ, मैं तो कॉमर्स से हूँ, मैं तो साइंस से हूँ, मैं ग्रेजुएट हूँ, मैं मास्टर्स हूँ, या मैं तो सिर्फ टेंथ पास हूँ, why me, why this particular profile. तो फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूँ, देखिए आपको ये समझना है दोस्तों कि इनिशियली आप चाहे कनाडा की बात करें, ऑस्ट्रेलिया की बात करें, माल्टा की बात करें या क्रोशिया की बात करें, राइट, आपको अपना जॉब सिक्योर करना है। आपको ये देखना है कि आप वहाँ जाकर पैर जमा पाएँ कुछ महीने या पहले एक साल आप वहाँ जेन्युइनली काम करें। आप जो खर्चा करके गए हैं वो खर्चे को पहले कुछ महीनों में रिकवर करें। उसके बाद जब आप वहाँ पर स्टेबल हो जाते हैं तो आपको समझना है कि यूरोप के अंदर जो आपको एम्प्लॉयमेंट वीज़ा मिलता है वहाँ की गवर्नमेंट देती है। आप आसानी से जो है अपने एम्प्लॉयर से एनओसी लेकर दूसरी जॉब कर सकते हैं और कुछ समय के बाद आप जेन्युइनली कंट्री भी चेंज कर सकते हैं। तभी तो आप शेंगन कंट्री जा रहे हैं, अदरवाइज आप you know gulf country में भी आके जॉब कर सकते हैं। गल्फ कंट्री जाना आसान है, सस्ता है, अफोर्डेबल है, क्विक प्रोसेस है। But why people go to Europe, why people go to a Schengen country? Simply because कि लॉन्ग रन में आपको पीआर मिलता है, लॉन्ग रन में आप फैमिली के बारे में सोच सकते हैं। अगर आप सिटीजनशिप नहीं भी लेना चाहते बट पीआर आपको जो है ऑलमोस्ट सभी बेनिफिट्स दे देता है। आपके पास फ्लेक्सिबिलिटी होती है अपना you know sector change करने का, अपना कंट्री चेंज करने का, और एक वर्ल्ड क्लास क्वालिटी लिविंग का मौका मिलता है आपको फ्रेंड्स, जिसको आप पैसे से नहीं तोल सकते, राइट। हो सकता है कि जितनी पगार आपको यूरोप में मिल रही है वो दुनिया के किसी और कोने में मिल जाए, लेकिन क्या स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग आपका वही रहेगा, क्या वर्क सेटिस्फैक्शन यही रहेगा? मैं हर ब्लॉग में यही बात करता हूँ आप लोगों से। और कल को जब आप सेटल हो जाएंगे, आप एक बार सोच के देखिए, आप, आप अगर मैरिड हैं या आपकी मैरिज होने वाली है, राइट, तो सोचिए आपकी नेक्स्ट जनरेशन का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग क्या होगा, मतलब किस लेवल पर कितना अच्छा जीवन वो जिएंगे, उनको मेडिकल फैसिलिटीज़ कितनी मिलेंगी, उनको एजुकेशन कितनी अच्छी मिलेगी, राइट, कितना अच्छा एनवायरनमेंट मिलेगा, सेफ्टी, सिक्योरिटी, ये सब कुछ मिलेगा। तो इस पर्सपेक्टिव से आपने देखना है एक यूरोपियन कंट्री की जॉब को। और एक चाइनीज़ सेइंग है, a journey of thousand miles begins with a single step. तो पहला कदम यही है कि आप पहले इस ब्लॉग को देखें, समझें। डिस्क्रिप्शन में बाकी की डिटेल दे रहा हूँ। वर्किंग आवर्स में, इंडियन वर्किंग आवर्स में आप हमारी टीम को कॉल करें।
और आपके जो डाउट्स हैं उनको क्लैरिफाई करें और प्रोसीड करें। अभी इस ग्रुप में हम 50 कैंडिडेट्स शॉर्टलिस्ट करेंगे और गॉड विलिंगली जो है रिक्रूटमेंट अभी इंटरनली हमने ही करना है, इसमें कोई क्लाइंट इंटरव्यू नहीं है, राइट। एट मैक्स क्लाइंट जो है आपका क्रॉस वेरिफिकेशन कर सकता है कि जब मैं शॉर्टलिस्ट कर लूँगा आप लोगों से जो है आपका पीसीसी सभी डॉक्यूमेंट्स का सबमिशन हो जाएगा, उसके बाद क्लाइंट एट मैक्स वो एक बार आपको देख सकता है you know live आकर कि हाँ आपको बता दिया है काम क्या, आपको बता दिया सैलरी क्या है, okay. So they just cross check कि आपको पूरा क्लैरिटी है काम जॉब रोल को लेकर, और वो डॉक्यूमेंट्स भी चेक करते हैं कि अच्छा वही कैंडिडेट है जिसका डॉक्यूमेंट भेजा है या कोई और तो नहीं है, राइट। तो ये एक प्रोसीजर है। सो फ्रेंड्स, जैसे कि मैंने आपको बताया, अभी बस आप इतना ध्यान दें कि आप क्रोएशिया जो कि एक शेंगन कंट्री है, यूरोपियन यूनियन का मेंबर है, वहाँ पर आप जनरली माइग्रेट करें और ये वही ऑप्शन है। सो फ्रेंड्स, डेजिग्नेशन है यहाँ पर डिलीवरी राइडर्स का, डिलीवरी बॉयज़ का, राइट। और ये डेजिग्नेशन ऐसा है कि इसमें फ्रेश कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है, टेंथ पास कर सकता है, ट्वेल्थ पास कर सकता है, ग्रेजुएट कर सकता है। Age Limit है यहाँ पर 21 से लेकर 40 इयर्स तक। बस आप फिजिकली मेडिकली फिट होने चाहिए और आपको बेसिक इंग्लिश आना चाहिए। अगर आपके पास टू व्हीलर ड्राइविंग लाइसेंस है बहुत अच्छी बात है, नहीं है तब भी चलेगा, क्योंकि यहाँ पर आपको साइकिल्स या इलेक्ट्रिक साइकिल से ही अपना करियर का स्टार्टिंग करना होता है, तो एज सच इनिशियली कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होता है। अब क्वेश्चन ये आता है कि अगर आप इस जॉब रोल में जाएंगे, आपका वर्क परमिट आ गया, आपका वीज़ा स्टैम्प हो गया इंडिया से और आप लैंड कर गए, अब अर्निंग कितना होगा स्टार्टिंग में? देखिए फ्रेंड्स, स्टार्टिंग के कुछ मंथ्स, एक से दो महीना जो Probation पीरियड आप समझ सकते हैं, तो वहाँ पर आपकी अर्निंग होती है लगभग 600 टू 700 euros naturally after tax deductions. यहाँ पे टैक्स का अमाउंट हमने डिडक्ट कर दिया, यहाँ पर हमने आपका अकोमोडेशन की कॉस्ट हटा दी, यहाँ पर हमने आपका बाइक का रेंट हटा दिया, राइट। साइकिल और बाइक में आप कंफ्यूज ना हो, राइट। आप इनिशियली 600 टू 700 यूरो अर्न करते हैं। कुछ टाइम के बाद आपका जो एम्प्लॉयर है वो आपको इलेक्ट्रिक साइकिल या इलेक्ट्रिक व्हीकल दे देता है, तो उससे आपको क्या बेनिफिट होता है कि आपकी जो नंबर ऑफ डिलीवरीज हैं वो लगभग वन एंड हाफ टाइम्स बढ़ जाती हैं। फिर आप अर्न कर पाते हैं 800 टू 1000 यूरो, मतलब सेव कर पाते हैं, इतना पैसा आप बचा पाते हैं। अब देखिए, मैंने स्टार्टिंग में ही आपको बोल दिया कि ये हमारा फोर्थ बैच का रिक्रूटमेंट ड्राइव है। इससे पहले हम ऑलरेडी 3 बैचेस को प्लेस कर चुके हैं, डिफरेंट वेंडर्स हैं हमारे पास, ठीक है। तो हम अपने एक्सपीरियंस से बात कर रहे हैं, हम कोई सुनी सुनाई बात नहीं कर रहे कि मैं वहाँ पर गया विजिट वीज़ा पे और मैंने दो चार लोगों के मुंह पर माइक लगा दिया, अच्छा आप इंडिया में कैसे आए थे, किसने भेजा था, कितना कमा लेते हो। हमने ही अपने कैंडिडेट को भेजा, हमारी उनसे बात होती है।
उनकी सैलरी स्लिप्स हम चेक करते हैं, उनसे फीडबैक लेते हैं और जब आप अप्लाई करेंगे तो आपकी भी बात कराई जाएगी। और मैंने ब्लॉग के स्टार्टिंग में ही बोल दिया है फ्रेंड्स कि Contramentors जो है ये गवर्नमेंट ऑथराइज्ड कंसल्टेंसी है। हम फ्रेंड्स जो भी हम यहाँ पर बता रहे हैं ये एक क्रॉस वेरीफाइड इन्फॉर्मेशन होती है, राइट? क्योंकि हमारे सभी कैंडिडेट जो हैं ऑलमोस्ट हमारी टीम के टच में होते हैं, तो हमें पता रहता है कि लाइक उनको क्या चैलेंजेस फेस करने पड़ रहे हैं, क्या अच्छा हो रहा है, क्या चेंजेस आ रहे हैं, right? So we are updated every day, every week. Okay, now third जो पॉइंट मैंने आपको बोला था कि why to choose Contramentors, right? अभी तक मैंने आपके साथ दो पॉइंट डिस्कस कर लिए। पहला पॉइंट था वाई क्रोएशिया, अब आप समझ चुके हैं कि क्रोएशिया क्यों चुनना है आपको। दूसरा पॉइंट, ये काम क्यों अच्छा है, डिलीवरी राइडर में आपको क्यों जाना चाहिए, ये मैंने आपको बता दिया। अब third point very important, please इसको ब्लॉग को पूरा देखें, आपके बहुत सारे डाउट्स क्लियर होने वाले हैं यहाँ पर। सो फ्रेंड्स, अब मैं आपसे बात करूंगा थर्ड पॉइंट पर, वाई टू चूज Contramentors। देखिए फ्रेंड्स, ये वाला पॉइंट सबसे क्रूशल है इस ब्लॉग का। क्रोएशिया क्यों जाना चाहिए, डेजिग्नेशन क्या है, ये ऑलरेडी मैं आपसे डिस्कस कर चुका हूँ। अब ये वाला पॉइंट जो है इस ब्लॉग का सबसे क्रूशल पॉइंट है, प्लीज़ इस ब्लॉग को पूरा देखें और समझने का कोशिश करें। देखिए फ्रेंड्स, आपको एक बात को समझना है कि कोई भी कंसल्टेंसी अच्छी है या बुरी है या ज़्यादा अच्छी है कम अच्छी है, ये बात की बातें हैं। सबसे पहले आपने ये देखना है कि क्या वो कंसल्टेंसी गवर्नमेंट ऑथराइज्ड है। अब ये बात मैं क्यों बोल रहा हूँ, गवर्नमेंट ऑथराइज्ड होना क्यों ज़रूरी है या गवर्नमेंट ऑथराइज्ड होना क्या होता है, ये आपको समझना है। देखिए फ्रेंड, जब आप किसी डॉक्टर के पास जाते हैं तो आप देखते हैं ना कि वो एमडी है, एमबीबीएस है, प्लस उसने you know India में प्रैक्टिस करने का लाइसेंस है उसके पास कि नहीं है। आप किसी लॉयर के पास जाते हैं तो आप देखते हैं ना कि वो क्वालिफाइड है कि नहीं है, फिर उसने you know bar council से लाइसेंस लिया कि नहीं लिया। आप सीए का भी सेम ही कॉन्सेप्ट है, किसी भी प्रोफेशनल सर्विसेज के लिए गवर्नमेंट की गाइडलाइंस हैं दोस्तों, आपको ये बात समझना है। किसी भी कैंडिडेट के लुक्स, उसकी भाषा, उसकी जाति, किस क्षेत्र से आता है, कितना बड़ा ऑफिस है, ये सारी सेकेंडरी बातें हैं, इनसे ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता। फ़र्क किस बात से पड़ता है कि क्या उनके पास प्रोफेशनल नॉलेज है, नंबर टू क्या वो ऑथराइज्ड हैं, ये दो बातें आपको समझनी है। तो मैं आपको यही समझाना चाह रहा हूँ फ्रेंड्स कि Contramentors एक गवर्नमेंट ऑथराइज्ड रिक्रूटमेंट एजेंसी है, राइट। भारत सरकार जो है लाइसेंसेस देती है भारत में एजेंसीज़ को, और भारत सरकार ये अपील करती है आप सभी से कि आप लोग जब भी भारत से कहीं विदेश जाएं तो आप हमेशा प्रॉपर जेन्युइन एम्प्लॉयमेंट वीज़ा पर जाएं, राइट। देखिए कितना आसान हो गया है पिछले कुछ सालों में, सब कुछ ऑनलाइन हो गया है, गवर्नमेंट कितना हेल्प कर रही है। अगर आप जेन्युइनली माइग्रेट करते हैं और विदेशी धरती पर कोई भी दिक्कत आ जाती है, देखिए जब यूक्रेन रशिया वॉर हुआ, भारत सरकार ने सारे जितने भी भारतीय थे उनको मदद किया। अभी सूडान में क्राइसिस चल रहा है, भारत सरकार देखिए कितना प्रोएक्टिव है। अगर आप जेन्युइनली माइग्रेट करेंगे ना, जेन्युइनली का मतलब ये है कि आप एक जेन्युइन कंसल्टेंसी के थ्रू माइग्रेट करेंगे, प्रॉपर एम्प्लॉयमेंट वीज़ा पे जाएंगे, गवर्नमेंट के सभी गाइडलाइंस का ध्यान रखेंगे, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आप मेरे थ्रू जाएँ या सिर्फ भारत में एक मैं ही रजिस्टर्ड एजेंट हूँ, कई सौ हैं आपके राज्य में भी होंगे, बस आपको पता नहीं है, राइट। और क्योंकि उनमें से 90% लोग यूट्यूब पर नहीं है, एक फैक्ट ये भी है। या हो सकता है कि फ़िलहाल वो क्रोएशिया का, यूरोप का काम ना कर रहे हों, वो लोग बिजी होंगे गल्फ में या कुछ और काम कर रहे होंगे और काफ़ी बड़ा काम कर रहे होंगे, राइट। तो आपको जो बेसिक पॉइंट मैं आपको यहाँ पर ये समझाना चाह रहा हूँ दोस्तों, आप ये मत देखिए कि किसके सब्सक्राइबर कितने हज़ार हैं, कितने लाख हैं, राइट, कौन कितनी कस्में खा रहा है, राइट। फ्रेंड्स, बड़ा सिंपल सा पॉइंट है, बड़ा सिंपल सा फैक्ट है। आप किसी कंसल्टेंट से बस ये पूछें, दोस्त आपके पास भारत सरकार विदेश मंत्रालय का लाइसेंस है, है तो दिखा दें, आप एग्रीमेंट करेंगे हमारे साथ पेमेंट, उससे होगा क्या? देखिए, काम थोड़ा अच्छा बुरा हो सकता है। मान लीजिए किसी कंसल्टेंट ने आपको भेजा, हो सकता है कि 10 में से 2 लोग खुश ना हो, राइट, वर्क सेटिस्फेक्शन ना हो, लेकिन मैं आपको एक चीज़ का श्योरिटी दे सकता हूँ फ्रेंड्स कि जो भी भारत का रजिस्टर्ड एजेंट होएगा, एक तो वो आपका पैसा नहीं मारेगा, क्योंकि खुद उसका बैंक गारंटी भारत सरकार के पास है, खुद उसका बैकग्राउंड चेक हो चुका है। आप एक बार प्रोसेस देखिएगा, एक, एक रजिस्टर्ड एजेंट बनने के लिए प्रोसेस क्या है। पुलिस वेरिफिकेशन होता है एजेंट का, बैंक गारंटी ली जाती है, डिग्रियां चेक होती हैं, उसके बाद जाके लाइसेंस मिलता है एक एजेंट को। तो आपको लगता है ऐसा कोई व्यक्ति कुछ लाख रुपए के लिए अपना करियर चौपट करेगा? कभी नहीं करेगा। ये मैं आपको बता रहा हूँ बात। तो आपको दोस्तों समझना है कि देखिए, जिन ट्रैवल ब्लॉगर्स को आप देख रहे हैं, ब्लाइंडली फॉलो कर रहे हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखिए, मैं कभी भी इंटरनेट पर आके, मेरी आदत है, मेरा कोई भी ब्लॉग उठा के देख लो, मैंने कभी नेगेटिविटी नहीं फैलाया कि सब बेकार हैं, सब गलत हैं, मैं ही अच्छा हूँ, मैं इस तरह की बात नहीं कर रहा हूँ। बट अभी जब बहुत ज़्यादा हाइट्स हो गई है ना, मैं कुछ ब्लॉगर्स को देख रहा हूँ, बोल रहे हैं अरे एजेंट के चक्कर में मत पड़ना। भाई साहब, talk with dignity, talk with respect. Agent नहीं, रजिस्टर्ड एजेंट, रिक्रूटिंग एजेंट, जो भारत सरकार से परमिशन लेके, जीएसटी नंबर लेके टैक्स भर रहे हैं हर महीने, रजिस्टर्ड ऑफिस लेकर बैठे हैं, स्टाफ को सैलरीज दे रहे हैं, आपको उनके लिए इज्जत से बात करना है। मैं बार बार एक ही बात को बोल रहा हूँ दोस्तों, अगर आप एक रजिस्टर्ड एजेंट के थ्रू जाएंगे, एम्प्लॉयमेंट वीज़ा पर जाएंगे, राइट, हो सकता है आपको थोड़ा सा टाइम लगे, हो सकता है आपको सैलरी बहुत अच्छी ना लगे, लेकिन आपके साथ एक तो धोखाधड़ी नहीं होगी। दूसरी बात कि अगर ईश्वर ना करे वहाँ पर कुछ भी अनहोनी हो जाती है उस देश में, you know earthquake आ जाए, वॉर हो जाए, आपको इज्जत से इंडिया बुलाएगा आपका रजिस्टर्ड एजेंट, उनके पास पावर्स है, राइट। एक रजिस्टर्ड एजेंट जो है एम्बेसी से बात कर सकता है, लेकिन ये सब तभी होएगा जब आप एक जेन्युइन कंसल्टेंसी के थ्रू जाएंगे और सबसे बड़ी बात, आप जेन्युइनली माइग्रेट करेंगे। तो मेरा अपील है आप सभी से, किसी भी कंसल्टेंसी के थ्रू जाएं भारत में, लेकिन ध्यान रहे कि आप रजिस्टर्ड एजेंट के थ्रू जाएं। आप ब्लॉगर्स को फॉलो करें, उनसे जो भी ज्ञान मिल रहा है आप ज्ञान लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट ध्यान रहे कि you know एक प्रोफेशनल प्रोफेशनल होता है। देखिए जैसे यूट्यूब पर होता है ना कि एक तो है एमबीबीएस डॉक्टर जो बता रहा है कि you know Covid में किन चीज़ों का ध्यान रखें, और एक है जो चला रहा है दादी माँ के नुस्खे, ये खाएंगे तो इससे ये हो जाएगा। तो अंतर है दोनों में। हो सकता है आपको वो दूसरा वाला चैनल बहुत अच्छा लग रहा हो। So please try to understand, किसी भी काम के लिए always try to consult a professional, always try to consult a person who is registered, who is authorised, जो कि रिस्पॉन्सिबिलिटी ले सके और आपको सही से गाइड कर सके। सो फ्रेंड, बहुत लंबा हो गया है ब्लॉग, लेकिन मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको जो मेरा कोर मैसेज है वो समझ आया होगा।
इस तरीके से साथ बने रहें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वर्किंग आवर्स में हमारी टीम को कॉल करें। Thank you very much, all the best.